कभी ए नोजवा मुस्लिम तदब्बूर भी किया तूने वो क्या गर्दू था जिसका है तूई टूटा हुआ तारा आठवी सरी ईस्वी से लेकर तेरें सरी ईस्वी के दोर को मुसल्मानों का सुनहरा दोर कहा जाता है ये दोर वाक्यातन इल्म और आगही का दोर था जब मुसल्मानों ने अलूम औ फनूम के दराग से काइनाती राज़ा को मुस्खर करना शुरू किया मदारे हकूमत बगदाद में मुन्तक्री हो चुका था मदारे स्वे जामियात में तामीर औ तह्तीक पर काम होने लगा कुर्तबा की यूनिवर्स्टी दुनिया की बेहतरीन दरसकाव बना यहां दूर दूर से लोग आकर अपने इल्म की प्यास मुझाने लगे तहजीब औ तमदुन के इस दोर में फनूने लतीफा भी परवान चल्या रूमी ने इसी दोर में शायरी को नए सिंथ अता दिए मुस्मान साइसदानों ने दुनिया को फाहं से हमकिनार करने की लाजवाल सही का बेरा उठाये मुहम्मद इबन मुसा अल्खवार्जमी ने अलजबरा मतारिफ करवाया और इबन ख्याम ने साइंसी तरीका तहकी अल्बेरूनी ने रोश्मी की वुसातों को जाना और जमीन के रदास का तख्मीना लगा इबन नफीस ने हुम्म की गर्दिश का सही रास्ता दुनिया को बताया और राजी ने क्रीनियल और स्पाइनल नर्व्स के इफाल बयान की इर्टका की जो थियूरी डार्वन से मुंसलिक की जाती है बहुत पहले नासरुदीन खूसी और इबन खुल्दून से अपने लफ जन्वरी 1258 में महोजनी शहर को घेड़े में लेकर हमला से दिनों की इस लड़ाई ने शहरे बगदाद का नक्षा बढ़ दिया वेशियों और बेरहन संगिलों ने पर पर तो लुक्मा अज्र बना बताने वाले बताते हैं के दजला के नीले पानी का रंग सुर्ख में ख़गा फिर जाहिलों ने इल्म से मुजयन किताबों को गर्याए दजला में पैंका जिससे आहिस्ता आहिस्ता पानी की सुर्खी स्याही की स्याहवात में गड़ गए इल्म इमान के खल्के से निकल कर शेतान के दर्वार की जिनत पर जिसने इस इल्म को मुसल्मान की तबाही और वर्वादी पर सर्फ करने में तन मन धन सब वार थी यूर्प में लो तेहकी की तरफ तबज्जो दी जाने लगी उनिवस्टीस का क्याम अवल में लाया जाने लगा असलिहा और जदीर जन्री आदात की एजाद होए लगी मगर उस वक्त मुसल्मानों की अंदास बदले अद्वार बदले और आदात बदले और इनकी महाफिव में तेहकी की जगा गुटभू इश्ग पर होए लगा काहिली और आयाशी ने मुसल्मानों को राह ज़वान पर गामजन की रक्सो सुरू जी में तेहीं सज्ग ये तू से चोब शेहिम शाहिम नाराजीम शेहिम शाहिम नाराजीम नही तक्त नही ताज न शाही नाजर नादन अक्तार के एबाने में आयाशी का राज होने लगा बतिस्मती से इस अल्मिये से आज तक हम जान चुड़ा नहीं पाए हाफिजल असद के बाद बशार असद को 2001 में हकूमत बगार किसी इतहाबाद के मिली जिसके नतीजे में मुलक में कुछ बागियों ने जनम लिया जो इस हकूमत के क्याम के मुखालिफ थे बागियों के जब इहतजाद बढ़ने लगे तो 2013 में हकूमत ने इने हामोश करवाने के लिए गैस बॉंबिंग करवा दी जिसके नतीजे में साथ सो से ज्यादा लोग अपनी जान से गए इन हालाद में रूस ने हकूमत की हमायत करना शुरू कर दी और अमरीका बागियों की मदद को मेदान में उतरा चूंके अमरीका और रूस हमेशा से एक दूसरे के दुश्मन है सो ये अपनी जंगी प्यास को भुजाने के लिए अपने अपने हमायतियों को असलिहा और जंगी आलाद फराहम करते हैं और यूँ एक छोटा सा मसला जिसे बैठकर हल किया जा सकता था आलमी ताक्तों की वज़ा से कॉल्ड सिवल वार में बदल गया अब यहां रोज में दाने जंग सज़ता है रोज लोग मारे जाते हैं और लोग भी वो मासूम के जिनका तालुग ना तो हकूमत से है और ना ही इन बागियों से शाम की सरजमीन जो कभी इल्मों हिकमत और उरूच का मुकाम हुआ करती थी आज आलमी ताक्तों के लिए प्लेग ग्राउंड बनी हुई है और शाम की गलियों में ऐसी तारीकी च्छाई है जिसकी सुभों होने को नहीं आ रही बारूद के दुए हैं और मजलूमों की याहें जो इन गलियों से रोज गुलंद होती है मगर मजाल है कि किसी के कान पर जूँ बीरींगे पहली जन्दी अजीम के बाद खिलाफत अस्मानिया का खात्म हो जाता है 1916 में बालफोर डेकलरेशन के बाद यहूदी फलस्तीन का रुप करते है फलस्तीनी इने रहने के लिए जगा देते है वक्त गुजरता है और दूसरी जन्दी अजीम के बाद जब हिटलर ने यहूदियों पर जुम ढ़ाए तो यह फलस्तीनी इन सब यहूदियों को पनाह देते है खुदारा हम बेयारों मददकार हैं हमें पनाह दे दो कवा रहना के तुमने हमें महमान नवाज और इकराम करने वाला पाया कुछर साग गुजरता है और यहूदी अपने बाउं पर घर होना शुरू हो जाते हैं मगर आस्तीन के यह साम जल ही अपने ही निगहबानों पर कयामत बन कर तूटे हमारे रहने को जगात कम बढ़ रही है तुम यहां से निकल जाओ मगर हम तो यहां सद्रियों से रहते आएंगे तकीकत में यह हमारे अजदाद की जमीन है अजारों साल पहले हम यहां रहते हैं तुम्हारे अजदाद ने हमें यहां से निकाल बाहिर किया अब वक्त आ गया है कि हम तुमें निकाल बाहिर करें दूर हो जाओ यहां से क्टिए कि रहे करो जाले मत करो रहे करो जोल मत करो बाहा, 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 यू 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 यहूदियों ने फलस्तिन को इसराइल में बदलना शुरू किया धर्ती के हसूल के हातिर ये वहशी मुसल्मानों को दहशत गर्ध कहकर इन पे रोज गोले और बारूद बैसाते हैं मुसल्मान न तो इबादत कर सकते हैं न रियासत नमाज पढ़ें तो मोत सुकूल जाएं तो मोत बाहर निकलें तो मोत घर के अंदर मोत गर्ज मोत का एक खेल है जो लहू की शर्थ पर खेला जा रहा है और खिलोने हम मुसल्मान सुकूल जाहू का बादत कर सकते हैं सुकी शुआ को मिस्टान न जिन जुल्मते दासता कोई सुन्पा नहीं सोचते हो के जन्नत मेरते ही हम कैसे कम जिन्ददी जिसको सहते हम 1948 में बुदिस्ट के साथ मिलकर मुसल्मानों ने उग्रेजों से आजादी तो हासिल कर ली लेकिन तब रखाइन में बसने वाले मुसल्मान बंगलादेश का हिस्सा बनना चाहते थे मगर साजिशों ने ऐसा मुम्किन नहोने दिया ये बर्मा की रियासर रखाइन के एक घराने का किस्सा है जिसमें घर-घर की यही कहानी है मां भूख लगी है खाना कब मिलेगा थोड़ा सबर करो मेरी जान खुदा खाना देगा मां मां वो देखो रोटी पेटा वो रोटी नहीं वो चान है ऐसे मुल्क मार्शल्ला की भेर जटा है जिसके हमनी जर्नेल ये फैसला करते हैं कि मुसल्मानों को ना वजारतें न सरकारी नोपनियां और नहीं अपनी जिंदगी गुजारने के लिए कोई भी अगूप मैसर होंगे ये लो लड़की आज खाने में तुम्हारे बाप की जली हुई लाश है माँ माँ जो अबबा को जला गए वो क्या मुझे भी जला देंगे नहीं नहीं मेरी जान नहीं 1992 में आंसान सुची को नोबल परैसन नवाजा जाता है को हुर्पत की मारी हुई इस कौम की तरफ अगर बेरुनी इंदाद बेजी जाए तो इसी आंसान सुची की तरफ से लगाए गए पाबंदी की वज़ा से येंदाद उन्दक बोच्छ नहीं पाती हुआ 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 ह यहां मुसल्मानों को एक त्यार हासिल है नहाकूब यह बेचारे इंसानियत के निचले तरीन दर्जे पर जिंदगी गुजारने पर मजबूर है और जालिमों ने तो जैसे ठान ली है के वो हेवानियत के परले दर्जे से भी गुजर जाएंगे मुझे जो सफम लगते हैं मुझे भी दर्द होता है मुसल्मान आने आलम को बताओ मैं परेशाँ हूँ मैं बर्मान का मुसल्मान हो मैं बर्मान का मुसल्मान आने आने दर्मान की जो सफितना हो जालम का परले दर्मान आने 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 इना दर्मान आई जी हकुमतों तर्वर्भी खावा जो ढूला लीडोला ओ बोला लीडोला ओ शाख बरदा शेर यजदा छाफ दा खुर माला लीडोला लीडोला बारी बारी बारा, बारी बारा, बारी बारी तरहरररर .. जötंड मुल्म ओ आली रसबात क्या है उबने, हालात क्या है उबने, देशा तुम निसके सार मारा है को सा से का इश से, सो आज इश है कुछ है उबने, देश के लादे पेश बराया ओशा है बर्दा जेरी यजिदा जाफिदा मारा तुम निसके सार मारा है प्रश्डी। अबने, याज़ा अबने, उसके सार मारा है इस ये वाले वह पीदिगी कि दो दो, दो वालेवाले को से के सी ही है ते उजज़ प्रश्डी है अथैं, देखो यहां सुखरें, आपने तुम निसके बशबत्सर है तुम नरम लाशी है तैका्टटव एकाण जितन की चाहीं। यस दगी बेड़ियां। यसभ दुवारे आप्रेहें। यसभ दुवारें। यसभ दुवारें। यस असक्तुव जहीं एकशभी। सच्वार अधर तुवारा ऑपकशानी यहीं आतुवारों वोझाएं। ये जमीर ये आसमा तेरे कबसे में है दो जाहां सब पे तू ही तो के महरवां हम ते दर से जाहे कहां तू ही सुनता है सब की सराव तू ही रखता है सब का फरम